हालो वरेवन बेल सी नर्सिंग गॉवर्मेंट से करने का सपना देखने वाले उन सभी फ्यूचर जनरेशन के लिए इस लोगडाउन और कोविड के स्टरगल के बाद आपका अपना JINC जूदपुर लेकर आया है आफ्लाइन बैच आप सब की डिमांड पर जहां पर त्यारी होगी BSC नर्सिंग एंट्रेंस की क्या खास होगा इस बैच में जाने गली चलते हैं BSC नर्सिंग एंट्रेंस और मिलेटरी नर्सिंग सर्विस एंट्रेंस कूची 6 सप्टम्बर को बैच स्टार्ट किया जा रहा है ताइम दोपर तीन बजे से साथ बजे क्या खास होने वाला इस बैच में जानते हैं जैसी आपका एड्मिशन होता BSC नर्सिंग एंट्रेंस कूचिंग में तो आपको बच्चों एक JNC का बैग मिलेग और JNC की टीशिट मिलेगी जो हर कोई बच्चा गौरवानित महसूस करता है जब भी ओ JNC परिवार से जुड़ता है आज आपका परिवार लाखो बच्चों का परिवार है इसी फीस में इंक्लूड होगा इसके अलावा सब्जेक्ट जो है सेलिबस आपका बाइलोजी होगा बच्चों 11th and 12th का Chemistry होगा 11th and 12th का Physics होगा 11th and 12th का उसके अलावा English और Reasoning जो है ये Military Nursing Service वाले बच्चों के लिए में आता है MNS और इसकी जो क्लास मिलेगी आपको वो ऑनलाइन क्लास मिलेगी बाइलोजी, Chemistry, Physics क्लास आफ्लाइन होगी और जो बच्चे Military Nursing Service की त्यारी करें उनको English और Reasoning की Additional Class Online मिलेगी बच्चों खासियत क्या इस बैच की अभी मैं आपको बता देता हूँ कि ये बैच किस-किस एक्जाम में आने वाले कौन-कौन से में इक्जाम है जिसके लिए आप त्यारी करने वाले हो RUHS राजिस्तान, University of Health Science, जैपूर राजिस्तान गौर्मेंट का जो एंट्रेंस का एक्जाम है BAC Nursing उसका फॉर्म जल्दी आने वाल है इसके अलावा Military Nursing Service, MNS का फॉर्म और याद अखना बच्चो, RUHS के लिए मेल और फीमेल दोनों eligible है और Military Nursing Service लिए सिरफ female eligible है और मैं उन specially females बच्चो को कहना चाता हूँ जो Rural Area से बिलॉंग करते हैं, गाहों से बिलॉंग करते हैं जनके पास जानकारी का अबाव होता है वो बच्चे जरूर इस एक्जाम को दें क्योंकि Military Nursing Service में आपको selection होने के बाद चार साल के Nursing आपको Army करवाती है जॉब भी देती है और मतलब आप एक बाद सेलेक्ट होने के बाद आपका future bright है इसके लाव उसके बाद All India Institute of Medical Science एम्स का एक्जाम भी आएगा तो बट में कमिंग ये एक्जाम से जिसकी आप त्यारी करने वाले अब बीसी नर्सिंग एंडफेंस में एडमिशन लेने के बाद यदि आप हॉस्टल में स्टेक करना चाहते हैं तो बॉइज के लिए 6,000 रुपीज पर मंत और गल्स के लिए भी 6,000 रुपीज पर मंत हॉस्टल चार्ट जहांपर breakfast होगा लंच होगा, डिनर होगा टू टाइम टी होगा और ये हॉस्टल है आपका जहांची गुरुकुल में जहांपर आप स्टेक कर सकते हो बॉइज और गस्ट दोनों हॉस्टल सेपरेट है इसके अलावा लाइबरी फैसिलिटी कम्प्लीट फ्री है आपको स्टेक करने लिए लाइबरी फैसिलिटी अवेलेबल है जहांची गुरुकुल जोदपुर में वीकली ओमार टेस्ट होगा जहांपर वन वीक में जो आपने पढ़ा उसमें से कुश्चन पेपर बनेगा 100 MCQ का टेस्ट होगा और टेस्ट के बाद राइट आंसर्स आपको मिलेंगे और अन दा स्पॉट रिजल्ट भी आपको मिलेगा ताकि आप सेल्फ इवेलवेट कर पाएं कि वाट आई लर्न फूर लास्ट वन वीक क्या हमने पढ़ा लास्ट वन वीक में बच्चो इसके साथ साथ 30 डेस में 30 डेस्ट क्लास होगी बच्चो याद रखना नो वेकेशन कोई चुट्टी नहीं होगी क्योंकि यदि सपने को चार चांद लगाने है तो मेहनत सिद्दत से करनी होगी डेली टू टीचर आपको डेली दो दो गंडे की क्लास लेंगे और वीकली ओमा टेस में ने अलड़ी आपको बता दिया इस बैच को जोइन करने का बैटरीन तरीका आपको रजिस्टेशन करना पड़ेगा थाउजन रुपीज आप पे टीम और फोन पे कर सकते हैं इसके बाद रिसिप्ट आपको वाट्सप पे मिलेगा आपका रजिस्टेशन कंफर्म हो जाएगा छे सप्टम्बर को आपका बैट स्टार्ट हो रहा है शाम को तीन से साथ बजे उससे पहले आपके अपना एडमिशन कंफर्म करें जुडिये J.I.N.C. परिवासिक करें अपने सपनों को साकार थैंक्स इंडिया तु ट्रस्ट आण J.I.N.C. जूद्पूर